जय श्री कृष्ण। आज हम बनाएंगे kitchen King masala. जब आप इसे घर पर बनाएंगे और बाहर मार्केट वाले मसालों से कंपेयर करेंगे तब आपको पता चलेगा कि ये घर पे कितना अच्छा और खुशबूदार बना है। kitchen King masala सारी सब्जियों में जाता ही है और सब्जियों के साथ दोगुना बढ़ जाता है। आप इस मसाले को एक बार घर पर बनाकर देखिए, आपको ज़रूर पसंद आएगा। अगर पसंद आए मेरा वीडियो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। बहुत ही अच्छा बनकर तैयार हुआ है, तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है चार चम्मच, चार बड़े चम्मच धनिया, जीरा दो चम्मच, इसी के साथ हम डालेंगे शाही जीरा एक चम्मच। शाही जीरा और नॉर्मल जीरा दोनों लिया है। इसमें जाएगा सरसों तीन चम्मच, जीरा के बराबर ही डालेंगे सरसों, राई सरसों दोनों ले सकते हैं। एक चम्मच अजवाइन और ये एक चम्मच लौंग, एक पूरा हमने लिया है नटमेग जायफल और ये चक्री फूल दो से तीन और इसमें पंद्रह से बीस छोटी इलायची, ये तीन फूल लिए हैं जावित्री के। और इसमें डालेंगे सौंठ, सौंठ डालेंगे थोड़ी सी, पाउडर भी आप ले सकते हैं, ये खड़ी सौंठ मैंने ली है। और इसमें डालेंगे काली मिर्च एक बड़ा चम्मच, दो चम्मच के आसपास डालेंगे खसखस, पॉपी सीड, पोस्ता दाना भी इसे बोलते हैं, दो चम्मच सौंफ और एक चम्मच मेथी, इसे भी डाल देंगे। और इसमें डालेंगे एक बड़ा दालचीनी का टुकड़ा, चार ली है हमने बड़ी इलायची, इसे भी डाल देंगे। गैस अभी हमने बंद रखा है। दो चम्मच, दो बड़े चम्मच कसूरी मेथी ली है, दो से तीन चम्मच ले सकते हैं। और ये कश्मीरी लाल मिर्च पाँच से छः कश्मीरी लाल मिर्च ली है। अब इसमें डालेंगे तेज पत्ता, ये बड़े तेज पत्ते हैं इसलिए तीन लिए हैं, अगर छोटे हैं तो पाँच से छः ले लीजिए। इन्हें हम तोड़कर, टुकड़ों में तोड़कर डाल देंगे ताकि सेकने में आसानी रहे। पहले ही हम ये सब कढ़ाई में रख रहे हैं, अभी गैस पर नहीं चढ़ाया है। अब गैस पर चढ़ाकर एकदम स्लो आंच पर इसे हम सेकेंगे चार से पाँच मिनट। एकदम स्लो गैस रखेंगे। इन्हें भूंजकर एकदम लाल नहीं करना है, ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा पाँच मिनट इसे भूनना है और प्लेट में निकाल कर इसे ठंडा कर लेंगे। बस जैसे ही मसालों से खुशबू आएगी वैसे ही हम उतार लेंगे और एक ठंडा करके एक मिक्सी के जार में डालकर इसे पीस लेंगे। इसमें डालेंगे एक चम्मच काला नमक, एक चम्मच हींग। सब एक साथ मिलाकर इसे हमें पीसना है। इसमें थोड़ा सा डालेंगे सफ़ेद नमक। थोड़ा सा सफ़ेद नमक डाला है और इसे हम चलाकर पीस लेंगे। मिक्सी में एकदम महीन कर लिया है, पाउडर बना लिया है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इससे। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिए, इसे ज़रूर बनाइए घर पे। सब्जियों का स्वाद ये दोगुना बढ़ा देता है kitchen King masala. अगर आपको पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। बस मसाले भूनते वक्त इतना याद रखना है कि इसे जलाना नहीं है। बस मसालों से जैसे ही खुशबू आएगी हमें गैस से उतार लेना है और प्लेट में डालकर ठंडा करके पीस लेना है। Thank you.